कल्पांत ध्यान साधना में सभी साधकों का स्वागत है। सभी को प्रणाम। ओम। आज की साधना के लिए किसी भी आसन में सहज होकर बैठ जाएँ। किसी भी आसन में सहज होकर बैठ जाएँ। आँखें कोमलता से बंद, हाथों को ज्ञान मुद्रा में रखें, कमर गर्दन सीधी और सहज हो जाएँ। सहज श्वासों के साथ जो श्वास अंदर जा रहा है, जो श्वास बाहर आ रहा है, उन श्वासों के साथ सहज होते जाएँ। अंदर जाने वाले श्वासों के साथ सहज होते जाना है, स्वाभाविक होते जाना है, सरल होते जाना है। प्रत्येक श्वास अनंत प्राण ऊर्जा को लेकर अंदर प्रवेश कर रही है। वो प्राण शक्ति पूरे शरीर का संचालन कर रही है। वो ऊर्जा शरीर के रोम रोम में फैलती जा रही है। शरीर का रोम रोम इस ऊर्जा से भरता जा रहा है। रोम रोम इस ऊर्जा से क्रियाशील होता जा रहा है।
अनंत ऊर्जा का प्रवाह निरंतर बढ़ता जा रहा है। इस ऊर्जा के प्रवाह को देखते जाना है, इस ऊर्जा को एहसास करते जाना है। शरीर को स्थिर रखना है, कोई हलचल नहीं करनी। शरीर को अधिक से अधिक स्थिर सहज होने देना है, सहज होने देना है। जैसे जैसे शरीर सहज होता जा रहा है, ऊर्जा बढ़ती जा रही है, एनर्जी बढ़ती जा रही है, ऊर्जा की तरंगें बढ़ती जा रही हैं, एनर्जी की तरंगें बढ़ती जा रही हैं। रोम रोम में ऊर्जा बढ़ती जा रही है। अनंत ऊर्जा का प्रवाह शरीर के रोम रोम में फैलता जा रहा है। अनंत ऊर्जा के बढ़ते हुए प्रवाह को महसूस करें। अनंत गहराई में इस ऊर्जा के प्रवाह के साथ डूबते जाना है। इस एनर्जी के साथ गहरे अंत जगत में प्रवेश करना है। गहरी शांति में सहज होते जाना है और कुछ भी करने की जरूरत नहीं है। जब आँख बंद करके बैठ जाते हैं तो चेतना पास्ट में स्वयं चली जाती है। पास्ट की कोई ना कोई याद उभर के सामने आ जाती है और वो याद सुख या दुख का कारण बन जाती है। सब कुछ अनजाने में उभर कर आता रहता है और हम उन पर क्रियाएं प्रतिक्रियाएं करते चले जाते हैं, जिससे वो सब फिर से स्टोर होता चला जाता है। तो जो कुछ भी सामने आता है उस पर कोई क्रिया नहीं करनी, कोई प्रतिक्रिया नहीं करनी, कोई क्रिया नहीं करनी, कोई प्रतिक्रिया नहीं करनी। सहज हो जाना है, सहज सरल हो जाना है। सहजता से आगे बढ़ते जाना है और जो कुछ भी प्रकट होता है उसका साक्षी बनना है। साक्षी बनकर, दृष्टा बनकर केवल देखते जाना है और देखते देखते वो विचार या जो भी प्रकट हुआ है वो इस ब्रह्मांड में विलीन हो जाता है और फिर एक नया विचार दोबारा से जन्म लेता है। ऐसे ही अचेतन की परतें खुलती चली जाती हैं और जो कुछ अचेतन में दबाया है वो चेतनता के स्तर पर आकर विलीन होता चला जाता है। अगर हम प्रक्रिया या प्रतिक्रिया नहीं करते तभी वो इस ब्रह्मांड में विलीन हो सकता है, नहीं तो फिर आगे चलकर वो फिर और ज़्यादा गहरे घाव और ज़्यादा गहरे दर्द दे सकता है।
हम अक्सर कुछ ना कुछ ही पुराना याद करते हैं, जैसे हम कोई बचपन याद कर रहे हैं, और बचपन याद करते हैं तो रहते तो हम इसी एज में हैं जो नेचुरल है, बच्चे नहीं बन जाते। याद तो हम कर सकते हैं, आंखों को बंद करके हम सोच सकते हैं कि हम सात साल के हैं या दस साल के हैं या तीन साल के हैं, और उस समय पर हम क्या कर रहे हैं। हम उस अतीत में, उस पास्ट में स्वयं को देखते हैं एक फिल्म की भांति, जैसे कोई एक मूवी चल रही हो। ये इतना दृश्य बन जाती है और वो बचपन दृश्य बन जाता है। इस प्रकार से हम स्मरण करते हैं, लेकिन इस प्रकार से स्मरण करने से वो बचपन के घाव या बचपन की टीस खत्म नहीं होती। घाव तो बहुत ज़्यादा गहरे होते हैं और वो किसी भी तरह से याद करके प्रकट नहीं किए जा सकते। स्मरण या फिर जो कुछ भी आप याद करते हैं वो तो चेतन मन का हिस्सा है, जो आपके चेतनता में अभी भी है, और वो इतना महत्वपूर्ण नहीं है जितना अचेतन में छुपा हुआ समय है। चेतनता से ज़्यादा अचेतन में बहुत कुछ छुपा है। इस चेतनता में तो आप इस जन्म के बारे में सोच सकते हैं, इस जन्म के बचपन के बारे में सोच सकते हैं, या इस जन्म में घटित कोई विशेष घटना के बारे में सोच सकते हैं, लेकिन अचेतन मन में अनंत जन्मों की घटनाएं समाहित हैं, अनंत जन्मों के विचार समाहित हैं, स्मृतियां समाहित हैं, मान्यताएं समाहित हैं।
और फिर हम जो कुछ भी याद करते हैं वो बातें वही होती हैं जिनको मन स्वीकार करता है। इसलिए प्रत्येक व्यक्ति कहता है कि उसका बचपन बड़ा सुंदर था। कभी सोचें कि सब कहते हैं कि बचपन सुंदर था, तो क्यों? क्या कोई फिर से बच्चा बनना चाहता है? शायद आज की परिस्थिति को देखकर तो सोचते हैं कि शायद बच्चे ही रहते, लेकिन जो बच्चा होता है उससे पूछें कि जो जीवन जी रहे हो क्या वो संतुष्ट है? क्या वह खुश है उस जीवन से? क्या वह बच्चा बना रहना चाहता है? तो एक भी बच्चा ऐसा नहीं मिलेगा जो कहे कि हाँ, मैं इस बचपन को इसी प्रकार से जीना चाहता हूँ। हर बच्चा बड़ा होने की कोशिश कर रहा है। हर बच्चा सोचता है कि कितनी जल्दी मैं बड़ा हो जाऊं। कोई बच्चा बचपन से खुश नहीं होता, क्योंकि कहता है कि बड़े शक्तिशाली हैं। हर बच्चा स्वयं का असहाय अनुभव करता है, अपने आप को कमजोर अनुभव करता है। हर बच्चा अपने आप को बंधन में महसूस करता है। अगर उसे छोटी सी एक आइसक्रीम भी खरीदनी पड़े तो मांगना पड़ता है। छोटी छोटी जरूरतों को पूरा करने के लिए उसे कहना पड़ता है। हर व्यक्ति उसको शिक्षा देने के लिए तैयार रहता है कि ये गलत कर रहे हो, सही कर रहे हो।
अब बच्चे ने आइसक्रीम मांगी, माँ बाप कहते हैं कि आइसक्रीम बुरी है, अच्छी नहीं है। अब बच्चा सोचता है तो फिर आइसक्रीम बनी ही क्यों है। वो जिन चीज़ों को नहीं खाना चाहता उनको उसे खिलाने की कोशिश करते हैं। फल अच्छे हैं, फलों को खाओ, लेकिन कोई बच्चा फल पसंद नहीं करता। और जिन सारी चीज़ों को वह खाना चाहता है वह माँ बाप को बुरी लगती हैं। जिस चीज़ को बच्चा मांगता है कहते हैं कि पेट खराब हो जाएगा, यह चीज़ अच्छी नहीं है। तो बच्चे को लगता है कि सारे अच्छे विटामिन गलत चीज़ों में डाल दिए गए, सारी अच्छी चीज़ें गलत चीज़ों में पड़ी हुई हैं। अब बच्चा बचपन से बिल्कुल खुश नहीं है, ना अपनी पढ़ाई से खुश है, ना खाने पीने से खुश है, ना रहन सहन से खुश है। लेकिन फिर भी जब बड़े हो जाते हैं तो कहते हैं बचपन बड़ा सुंदर था, क्योंकि ये मान्यताओं में समाया हुआ है, स्मृतियों में समाया हुआ है, और ये जन्मों की स्मृतियों में है। जो आज बच्चा स्वयं को बंधन में महसूस कर रहा है कि मुझे जबरदस्ती सबकी बात माननी पड़ती है, वह उस बचपन से जल्दी से जल्दी मुक्त हो जाना चाहता है। वही बच्चा बड़े होकर कहता है कि बचपन सुंदर था, और वही बच्चा बड़े होकर कहता है या बुढ़ापे में आकर कहता है कि जवानी अच्छी थी। तो कोई भी अपने प्रेजेंट से खुश नहीं होता।
जवानी में बचपन अच्छा लगता है, बुढ़ापे में जवानी अच्छी लगती है। कोई अपनी स्थिति से खुश नहीं है। और जो कुछ बुरा है, जो हमको स्वीकार नहीं है, वो सब अचेतन में हम फेंकते चले जाते हैं। जो हमें अच्छा नहीं लगता हम उसको याद नहीं करते, वो सब अचेतन मन की परतों में दबता चला जाता है। जैसे कमरे में कोई एक स्टोर रूम बना दिया और जो कबाड़ा मिला वही उसमें फेंक दिया, और कबाड़े के ऊपर कबाड़ा, कबाड़े के ऊपर कबाड़ा, कबाड़े के ऊपर कबाड़ा भरता चला जाता है। ऐसे ही अचेतन मन में बहुत सारा कुछ ऐसा दबाया है जो जो हमको अच्छा नहीं लगा, जो जो हमारी मान्यता और संस्कार ने स्वीकार नहीं किया, उस सबको हम अचेतन में फेंकते चले जाते हैं। और हर जन्म में ऐसा होता है। इस जन्म में शरीर ने जहाँ जन्म लिया वहाँ के संस्कार, वहाँ के मान्यताएं कुछ और हैं, और पिछले जन्मों में मान्यताएं और संस्कार कुछ और थे। तो पिछले जन्मों की मान्यताएं और संस्कार जिन बातों को स्वीकार नहीं करते उनको हम अचेतन में फेंकते चले जाते हैं, और जिनको स्वीकार करते हैं उनको आगे बढ़ाते चले जाते हैं, स्वीकार करते चले जाते हैं। जो कुछ भी याद किया जाता है वो केवल वही याद रह जाता है जो अच्छा है या फिर बहुत बुरा है, क्योंकि हम बुरे को भी नहीं भूल पाते, उसे भी हम चेतनता में ही रोक कर रख लेते हैं, बार बार उसको महसूस करते हैं, बार बार उससे दुखी होते हैं। तो या तो ज़्यादा अच्छा याद रहता है या फिर ज़्यादा बुरा याद रहता है, बाकी बीच का सब खत्म होता चला जाता है।
लेकिन जो ज़्यादा बुरा हुआ है वो छोटे-छोटे स्टोर किए हुए ही विचारों से पैदा हुआ है। छोटे-छोटे नकारात्मक विचार हमने अचेतन में डालते चले जाते हैं और जब अचेतन का वो कोष भर जाता है तो एक विस्फोट होता है और बड़ा दुख बन जाता है, बड़ा घाव बन जाता है। और इसी तरह से पूरे जीवन हम दुखी होते रहते हैं। पूरा जीवन हम सत्य को नहीं जान पाते और सत्य में ही जीवन खत्म कर देते हैं। तो ध्यान की गहराइयों में कुछ याद करने की जरूरत नहीं है, क्योंकि याद तो वही आएगा जो ज़्यादा अच्छा होगा। अच्छे को हम ज़्यादा स्वीकार करते हैं और वह जो चेतन के मन पे होगा, चेतनता के स्तर पर होगा। हमें अचेतन की परतों को खोलना है, इतना गहराई में डूबते जाना है कि मन और बुद्धि का कोई ख्याल ना रहे। मन और बुद्धि स्थिर हो जाए, मन और बुद्धि का अस्तित्व खत्म हो जाए, इस शरीर का अस्तित्व खत्म हो जाए, शरीर सुन्न होता चला जाए, विचार सुन्न होते चले जाएं, मन स्वयं अनंत गहराई में डूबता चला जाए।
और देखता चला जाए वो सब कुछ जो प्रकट हो रहा है। तो जो कुछ स्वयं प्रकट हो रहा है वही आपके संचित कर्म है। उन्हीं में मान्यताएं छुपी हैं, उन्हीं में स्मृतियां छुपी हैं, उसी में संस्कार छुपे हैं। तो जो भी उनके सामने बाहर आता है, अचेतन की परत जो परत खुलती चली जाती है। सब कुछ एक संचित घटना है, एक बीज जिससे जीवन की शुरुआत हुई और फिर उस पर परत पर परत चढ़ती चली गई। हजारों घटनाएं रोज घटती चली गईं, वो सब वहां मौजूद हैं। हमें तो पीछे घूम जाना है, अनंत गहराई में डूबते जाना है। अचेतन की परतों से चाहे कुछ भी उभरता हुआ सामने क्यों ना आए, हमें विचलित नहीं होना है। जो कुछ आए आता चला जाए, जो कुछ आएगा वो स्वयं चला भी जाएगा। अनंत गहराइयों में खोते चले जाना है। जो कुछ आ रहा है। अनंत गहराइयों में डूबते जाना है। उस अनंत में पूर्ण होश के साथ जाना है, होश के साथ खोते चले जाना है। दृष्टा बनकर, साक्षी बनकर देखते रहना है। अचेतन की प्रत्येक क्रिया का अनुभव करना है। स्वयं ना तो कोई क्रिया करनी है, ना प्रतिक्रिया करनी है। सामने अच्छा है या बुरा कोई फर्क नहीं पड़ता, उसको तो आने देना है और उस ब्रह्मांड में विलीन हो जाने देना है, चाहे वो अच्छा हो या बुरा, उस पर कोई प्रतिक्रिया नहीं करनी, केवल और केवल साक्षी बने रहना है। विलीन होता जा रहा है सब कुछ, विचार सुन होते जा रहे हैं, अनंत गहराइयों में खोते जा रहे हैं, खोते जा रही हैं, खोते जा रही हैं।
जो भी अनुभव हो रहे हैं, जो भी एहसास हो रहे हैं, उन अनुभवों को, उन एहसासों को करते हुए धीरे धीरे चेतना में वापस आने के लिए तैयार होंगे। धीरे धीरे चेतना में वापस आने के लिए तैयार होंगे। शरीर का एहसास, श्वासों का एहसास, शरीर का एहसास, श्वासों का एहसास और दो गहरे लंबे श्वास, दो गहरे लंबे श्वास। हाथों की उंगलियों में हलचल करें, हथेलियों को रब करें, गर्म करें, आंखों पर लगाएं, चेहरे पर लगाएं और धीरे धीरे आंखें खोलते हुए चेतना में वापस आ जाएं। सभी चेतना में वापस आ जाएं।
स्वामी प्रणाम।
प्रणाम प्रभु जी।
यह अवचेतन मन जागृत कैसे होता है, इसके बारे में कुछ बताएं।
सहज होकर अंदर गहराई में डूबते चले जाएं तो आप चेतन में अपने आप जागृत हो जाएगा।
नहीं, अभी तक
बाकी बाकी तो रेकी में मैंने बहुत सारी चीजें सिखाई हैं आपको, आप चेतन मन को जागृत करने के तरीके।
नहीं, अभ्यास तो कर रहे हैं लेकिन अभी तक इसमें कुछ महसूस नहीं हुआ।
रेकी वाले अभ्यास करो।
जी।
ओम सर।
ओम प्रणाम।
प्रणाम सर। अ, सर मेरे को एक बात बताइए कि अगर हम चेतन में हैं तो हमारे एक्शन या रिएक्शन जरूर आएंगे, अगर हम अवचेतन में हैं तो एक्शन या रिएक्शन तो आ ही नहीं सकते।
और अगर हम उससे भी परे निकल गए हैं तो फिर तो थॉट भी नहीं आ सकती, अब चेतन भी नहीं है, कुछ भी नहीं है, फिर कैसे पता चले हम कहाँ हैं, कब हमें एक्शन मतलब रोकना है। ऐसा तो अब मुझे समझ नहीं आता कि जैसे अभी हम कुछ भी आंखें बंद किए तब हम चेतन में हैं, कुछ भी आएगा हम उसे देख रहे हैं या अपने मन को हम रोक पा रहे हैं कि इस पे एक्शन करना है, इस पे नहीं करना या बिल्कुल नहीं करना। अब उससे परे चले जाते हैं तो कुछ सोच होती ही नहीं है।
सोच नहीं होती है लेकिन पिक्चर होती है।
हम्म।
और पिक्चर को अगर हम क्रिया दे दें
हम्म।
तो वो पिक्चर फिर वहीं की वहीं रुक जाती है। और अगर क्रिया नहीं देते हैं तो वो आगे बढ़ती चली जाती है।
हम्म। हम्म।
अगर प्रतिक्रिया नहीं करेंगे तो पिक्चर अपने आप खत्म होती चली जाएगी, आगे बढ़ती चली जाएगी, और जहाँ प्रतिक्रिया करी वहीं रुक जाएगी और वो दोबारा से अचेतन में दब जाती है।
हम्म। हम्म। लेकिन हमें कैसे पता चलेगा कि अ, प्रतिक्रिया अगर करनी है या नहीं करनी? ये तो फिर वही आ गया ना, हम चेतन में हैं।
प्रति, प्रतिक्रिया प्रतिक्रिया तो करनी ही नहीं है।
फिर नहीं, फिर तो हम चेतन में है ना, अगर हमें ये थॉट है कि हमें ये करना है या हमें नहीं करना, ये कहीं ना कहीं कॉन्शियस माइंड कर रहा है ना।
हाँ, कॉन्शियस माइंड कर रहा है, लेकिन अनकॉन्शियस में जाके कॉन्शियस माइंड खत्म हो जाता है।
तो
मन खत्म हो जाता है।
हाँ, तो फिर एक्शन या रिएक्शन तो है ही नहीं फिर वहां जाके कैसे समझ आएगी?
वो ऑटोमेटिक चलती है, प्राकृतिक व्यवस्था है।
जैसे हम सपने में हैं, हम चेतन में नहीं होते, लेकिन सपने में भी हम कई बार रिएक्शन कर रहे होते हैं, तो कैसे पता चले?
हाँ, तो वो जो उस रिएक्शन को ही खत्म करना है। एक एक विचार, जब हम विचार लेके जा रहे हैं कि हमें कोई क्रिया प्रतिक्रिया नहीं करनी है, तो ऑटोमेटिक जब अचेतन में जाएंगे तो वो क्रिया प्रतिक्रिया नहीं होगी।
वो कैसे होगा? जी। अच्छा, तो मतलब विचार कब करके बैठो, जब बैठ रहे हैं?
शुरुआत से ही एक विचार लेके जा रहे हैं कि हम कुछ करना ही नहीं है, जब तो ना करने में पहुंचे,
ठीक है, तो फिर हाँ, तो, तो फिर वो नहीं होगी।
फिर वो नहीं होगी। वहाँ केवल फिल्म होगी, उसके ऊपर कोई क्रिया नहीं होगी।
ठीक है, जैसे ठीक है, कई बार हम कोई विचार करके बैठते हैं या कोई विचार करके बैठते ही नहीं है, यूं ही कभी कभी बैठे बैठे ही ध्यान लग जाता है, तो उसमें तो हमारा ना कोई एक्शन होता है, ना रिएक्शन होता है, ना थॉट रहती है।
वो ध्यान अलग है। मगर ये ये जो ध्यान हम कर रहे हैं इसमें ये कर्मों को खत्म करने का है या फिर पीछे जो कष्ट बातें दे रही हैं उनको खत्म करने के लिए है।
अच्छा, ठीक है। हाँ। हम्म। हाँ, तो इन हम, ये सर हम कहीं ना कहीं अ, चेतनता में कुछ तो होते हैं, तभी हम एक्शन या रिएक्शन या रोक पाना, ये तो हमारा चेतन का काम है।
अगर चेतनता में रहेंगे तो हम रोक ही नहीं पाएंगे, बिना रिएक्ट किए हम नहीं रह सकते।
हम्म।
रिएक्शन होगा ही होगा।
हम्म।
केवल एक थॉट्स यही होता है कि हमें कुछ करना नहीं है, वो इसी थॉट से फिर उस समय जब हम अचेतन में पहुंच जाते हैं तो हम कुछ करते नहीं है, वहां सोचने के लिए कुछ नहीं बचता।
ठीक है। ठीक है, मतलब ये एक संकल्प करके बैठना है कि जो भी हो जाए हमें कुछ नहीं करना, उसके बाद ही उसमें उतरना है, तो अपने आप ये होगा।
बस। हाँ, बिल्कुल अपने आप जब उसमें पहुं- उस स्थिति में पहुंचेंगे तो फिर कुछ रिएक्शन नहीं होगा।
नहीं तो हम साथ, हाँ, हाँ, नहीं तो हम बह जाते हैं उस चीज के साथ, क्योंकि वो, वो अपनी ही यादें हैं।
हाँ, बिल्कुल उन यादों के साथ वो चिपक जाएंगे वहां पहुंचकर, और फिर से उन्हें जिएंगे।
हाँ हाँ।
अच्छी हुई तो खुश होने लगेंगे और दुखी वाली हुई तो दुखी होने लगेंगे।
हाँ।
और
सर अच्छी बहुत कम ही आती हैं, <laughs> ज्यादातर वो आती हैं जिन्होंने हमें परेशान किया, कि वो शायद बहुत गहरे में उतर जाती हैं।
एक ही बात है, अच्छी भी होती हैं बुरी भी होती हैं, लेकिन दोनों ही अच्छी बातों को तो हम जी के खत्म कर देते हैं ज्यादातर, और बुरी को हम लगातार फेंकते रहते हैं अचेतन में।
जी जी, वही वही कह रही हूँ कि जो,
तो अचेतन से वही चीज, हाँ हाँ, अचेतन से वही बातें बार बार सामने आती हैं, इसीलिए
क्योंकि उससे बचना चाहते हैं ना। हाँ। हाँ, तो वही होता है। अच्छा, तो शायद ही किसी को खुशियां हुई, हमने उस टाइम जिया और वो खत्म हो गई, क्योंकि उसे हम भरपूर जी लेते हैं।
खत्म हो गई। हाँ,
जो दुख होता है उससे हम बचना चाहते हैं क्योंकि हमें वो तकलीफ देता है उस टाइम।
उसे उसे फेंकते रहते हैं।
हाँ, तो इसीलिए वो, हम्म,
तो इसीलिए वो सारी चीजें निकल के आती हैं अचेतन की, जब परतें खुलती है तो हमेशा दुख की परतें ज्यादा आती हैं।
जी जी, वही वही कि ऐसा नहीं होता, हम बहुत बार खुश होते हैं, बचपन से लेके कितना भी याद हम कर लें, बहुत बार हम इतना खुश हुए कि हद से ज्यादा, लेकिन वो कभी नहीं आता रे उसमें गहराई से।
हाँ, वो जब आता है जब हम याद करते हैं,
हाँ, वो तो हमने कोशिश की।
क्योंकि चेतनता में, और वो भी चेतनता में।
हाँ, हाँ, कोशिश की, लेकिन वो अपने आप कभी नहीं आएगा।
हाँ, अगर कोशिश नहीं करेंगे, कोशिश नहीं करेंगे तो वही निकल के आएगा जो आपने दबाया हुआ है।
अच्छा, इसीलिए वो तकलीफ वाली चीजें ज्यादा आती हैं।
हाँ, और वहां पर उनको जी के खत्म कर देते हैं, क्योंकि एक फिल्म की तरह देख रहे हैं, वो आ रही है और चली जाती है, वहाँ खत्म हो जाती है।
ओके। हाँ, ठीक है। ठीक है, मतलब ये सबसे पहला है कि हमें खाली एक थॉट दे के बैठ, ये एक संकल्प करके बैठना कि हमें कोई भी एक्शन या रिएक्शन करना ही नहीं है, तो ऑटोमेटिकली नहीं होगा।
ये भी केवल बात इस इस, इस बात को केवल स्वीकार कर लो, बाकी कोई संकल्प करने की जरूरत नहीं है।
सर वो वो ना, होता क्या है कि हम बोलते तो रहते हैं स्वीकार कर लिया या नहीं कर लिया, लेकिन अंदरूनी क्या हो रहा है उस पर कंट्रोल नहीं होता।
हो जाएगा, धीरे धीरे अभ्यास करते जाओ।
हम्म। तो मतलब ये सच्चाई है जो अब तक समझ में आई है कि उस टाइम पे हमारे हाथ में कुछ रह ही नहीं जाता, वो बस चल रहा है।
बिल्कुल।
जो इस बात को स्वीकार करके चेतना आगे बढ़ेगी उसी बात के अनुसार चेतना रिएक्ट करती जाती है।
अब स्वीकार तो सर अच्छी बात ही होती है ना।
<laughs>
<laughs> कि बुराई कभी स्वीकार नहीं होती, तकलीफ जो दे रही है वो कैसे इंसान स्वीकार करेगा, नहीं कर सकता।
फिर भी झेल रहा है,
हाँ वही वही सब, यही तो है।
बीज फिर भी बो रहे हैं,
हाँ। <laughs> चलिए, जब तक हाँ डेली के क्वेश्चन होते हैं, लेकिन जब तक ध्यान में जाके वापस आते हैं वो सब खत्म हो चुके होते हैं।
हर वक्त आदमी बीज में सोच रहा है।
और आप दो बार आवाज लगाते हैं तब तक वापस आ ही नहीं पाता, तो क्वेश्चन वहीं के वहीं रह जाते हैं, पता ही नहीं चलता कौन सा क्वेश्चन उठा था।
हम्म। हम्म, सही है। सवाल भी अपने होते हैं, जवाब भी अपने होते हैं।
चलिए सर आज, हाँ सर, लेकिन वही रहता है कि हम थोड़े से कश्मकश में होते हैं, क्या हम सही हैं। तो जब गुरु कह देता है कि हाँ ये सही है, क्योंकि वो उस लाइन से गुजर चुका है, उस रास्ते से गुजर चुका है, तो वो हमें सही या गलत बता देता है।
हाँ, बस यही है रास्ता, इसी तरह से आगे बनता चला जाता है, आगे बढ़ते चले जाते हैं।
हम्म,
और चेतन की परतें काफी हद तक शून्य में पहुँचने के बाद खत्म हो जाती हैं, लेकिन कुछ बहुत गहरी परतें भी होती हैं जो बार बार फिर भी उखड़ कर आती हैं।
हम्म, हम्म।
क्योंकि अचेतन में जन्मों को, एक जन्म का नहीं है, पता नहीं हजारों जन्मों का डाटा समाहित है।
हाँ सर, कई बार ऐसा भी निकल के आ जाता है कि हमें पता ही नहीं होता, हमने सोच भी नहीं पाते, जब वापस आते हैं तो हम सोच भी नहीं पाते कि ये क्या देखा।
हाँ, तो वो जो डाटा निकल के आता है उससे भी कहीं ना कहीं हमारी मान्यताएँ और संस्कार ये सारी चीजें जुड़ी हुई हैं जो हम आज जी रहे हैं।
हम्म
तो हर चीज को खत्म करते चले जाओ, जो कुछ आता है आने दो, जाने दो, आए जाए आए जाए लगातार, कहीं रुकने की जरूरत नहीं है।
हम्म हम्म। ठीक है। ठीक है सर। तो धन्यवाद सर।
ओम प्रणाम। और किसी साधक का कोई क्वेश्चन हो तो पूछ सकते हैं, किसी को कुछ कहना हो तो कह सकते हैं।
प्रणाम गुरु जी प्रणाम।